है। आइए हम पवित्र शास्त्र में से कुछ बातों पर आज ध्यान करते हैं। आज का अध्ययन करने से पहले मैं चाहूँगा कि आप अपने अपने बाइबल्स उठाएँ अपने हाथों में <laughs> या आपका स्मार्टफोन जो भी आपके पास है, और पवित्र शास्त्र की एक बात, एक आशीष की बात पर हम अपने लिए बोलेंगे। कभी-कभी मैं आशीष आपके लिए बोलता हूं, लेकिन परमेश्वर की विधि के अनुसार हम अपने आप को भी आशीष दे सकते हैं। परमेश्वर का वचन हम अपने लिए बोल सकते हैं। और एक बात कहना चाहूंगा, पहले मैं बताता हूं कहां से हम पढ़ेंगे। भजन संहिता में हम जाते हैं, साम्स 138, 138 व भजन को हम पढ़ते हैं। अब मैं आपको बताऊंगा कौन सा वचन से हम शुरू करेंगे, कौन से पद से, लेकिन ये बताना चाहूंगा कि पढ़ने से पहले, और आप जोर से पढ़ेंगे ताकि आपको सुनाई दे, लेकिन इस बात पर यदि आप विश्वास नहीं करते तो आपके बोलने से कोई फायदा नहीं है। लेकिन फिर भी एक काम आप कर सकते हैं, आप परमेश्वर से अनुग्रह मांग सकते हैं कि परमेश्वर मेरी सहायता कर ताकि मैं इस बात पर विश्वास करूं, क्योंकि पवित्र शास्त्र में लिखा है कि जब हम परमेश्वर की बातों को अंगीकार करते हैं, अंगीकार करने का मतलब आप जानते हैं, लेकिन जो लोग नए हैं उनके लिए मैं बता रहा हूं कि अंगीकार करने का मतलब है कि पहले मन में विश्वास करना, फिर मुंह से उसको बोलना। तो 138 में हम चलते हैं और इसका छठा पद से हम पढ़ना शुरू करते हैं, और आप भी मेरे साथ साथ पढ़ सकते हैं हिंदी में या इंग्लिश में, जो भी वर्जन आपके पास है। यद्यपि यहोवा महान है और तो भी वे नम्र मनुष्य की ओर दृष्टि करता है, परंतु अहंकारी को दूर ही से पहचानता है। अब मेरी बारी, आपकी बारी, ठीक है। चाहे मैं संकट के बीच में रहूं तो भी तू मुझे जिलाएगा, तू मेरे क्रोधित शत्रुओं के विरुद्ध हाथ बढ़ाएगा। ध्यान रखिए, ये शत्रु इंसान नहीं होता। शत्रुता जो है इंसान के द्वारा काम करती है, लेकिन इंसान हमारा दुश्मन नहीं है, वो इंसान के पीछे कोई होता है। तो उस शत्रु के बारे में यहां पे लिखा है कि उसके विरुद्ध मेरा परमेश्वर, कौन? मेरा परमेश्वर हाथ बढ़ाएगा और अपने दाहिने हाथ से मेरा उद्धार करेगा। यहोवा मेरे लिए सब कुछ पूरा करेगा।
सब कुछ वो पूरा करेगा। अंग्रेजी में जो पढ़ रहे हैं आपको पता है, उसमें लिखा होगा my God will perfect everything concerning me और my God will fulfil his purpose in my life, depending on what version, जो भी वर्जन आप पढ़ रहे हैं उसमें। तो ये आशीष का वचन आपने पढ़ा, आपने बोला, और यदि आप इस पर विश्वास करते हैं तो आ, आज और आज के बाद लगातार आप अपने जीवन में इस बात को देखेंगे। अब हम अध्ययन करने जा रहे हैं एक विशेष बात पर, जो कि बहुत छोटा सा अध्ययन होगा। और हम चलते हैं Daniel की पुस्तक में, the book of Daniel. यहाँ पर मैं आपको एक बात दिखाना चाहूँगा। एक समय होता था जब हम यूथ मीटिंग्स करते थे और यूथ के लिए स्पेशल बातें हम या टीचिंग्स होती थी यूथ की ओर से। तो आज मैं जो बताने जा रहा हूँ ये बहुत ही स्पेशल है सबके लिए। इसका पहला अध्याय में चलते हैं, the book of Daniel, Daniel नबी के पुस्तक का पहला अध्याय में पहले हम उस आठवां वचन को पढ़ते हैं। यहाँ पर कुछ बात हो रही है, घटना घट रही है। लिखा है, परंतु Daniel ने अपने मन में ठान लिया कि वे राजा का भोजन खाकर और उसके पीने का दाखमधु पीकर अपने आप को अपवित्र नहीं करेगा। उसने ये मन में ठान लिया। इसका बैकग्राउंड मैं बताता हूं। Daniel नाम का व्यक्ति जो है और उसके साथ और भी लोग हैं, ये लोग इस समय अपने घर में नहीं है और ना ही अपने देश में है, ये विदेश में है। अब विदेश में है इसका मतलब ये नहीं कि उनको वीजा मिला वहां पे सैर करने के लिए, ना ही उनको वहां पे परमानेंट रेसिडेंसी मिली जिसकी वजह से वो उस देश में रह सकते हैं। हकीकत ये है कि जिस देश के ये है, इसराइल के, वहां पर दूसरा एक राज्य के राजा ने उस देश पर आक्रमण किया और वहां के राजा को, यानी Daniel का जो राजा है, जिस देश का इसराइल का राजा है, उसको, उसके परि-, उस राजा के परिवार को और बहुत से लोगों को बंदी बना के उस राजा ने जो है अपने देश में उन सबको ले गया और वहां पर बसाया। और उसके बाद उस राज परिवार से और वहां के कुलीन लोगों से कुछ लोगों को चुना ताकि उस देश की संस्कृति और उस देश की भाषा और विद्या उनको सिखाए। तो Daniel जो है अब एक ट्रेनिंग में है, अपनी मर्जी से नहीं, वो विदेश में ट्रेनिंग पाके फिर अपने देश में लौट कर आकर अच्छी नौकरी करने के लिए नहीं गया था। इस बात को ध्यान में रखिएगा, ये अपनी मर्जी से उस देश में नहीं गया था जिसका नाम है बाबिलन, अंग्रेजी में या हिंदी में शायद बाबुल देश कहते हैं।
वो यहाँ से अपने देश से उठा के लेके गया था, वहाँ पर बंदी बना के उससे लेके गया और वहाँ पर जबरदस्ती उसको ट्रेनिंग में डाल दिया। और उसके बाद वहाँ का राजा ने यह आदेश दिया, Daniel और उसके मित्रों को ट्रेनिंग दी जाएगी और उस ट्रेनिंग के दरमियान उनको जो खाना खिलाया जाएगा वो राजा के किचन में से जाएगा, यानी जो खाना राजा खाता है, क्योंकि अब ये लोग स्पेशल लोग हैं राजा के लिए, क्योंकि ये ट्रेनिंग पाने के बाद राजा के महल में सेवा करेंगे, राजा के अलग-अलग प्रांतों में एडमिनिस्ट्रेटर बन के, हाकिम बन के जाएँगे। इसलिए राजा ने ठहराया कि इन लोगों के लिए, सिर्फ इन लोगों के लिए, बाकी लोगों के लिए नहीं, बाकी लोग कैदी बन के आए तो वो गुलाम बन के रहेंगे, लेकिन इनको थोड़ा सा प्रिविलेजेस दिए जाएँगे कि ये लोग जो है मेरे किचन में से खाना खाएँगे, जो खाना मैं खाता हूँ उसमें से खाएँगे, और जो वाइन मैं पीता हूँ, आज की भाषा में जो पेप्सी मैं पीता हूँ <laughs> या जो कोक जो मैं पीता हूँ उसमें से वो पिया करेंगे। लेकिन इस संदर्भ में लिखा है Daniel कहाँ से आया था? इसराइल से आया था, सच्चा परमेश्वर को मानने वाला, यहोवा को मानने वाला। आज की भाषा में हम जब बोलते हैं तो यीशु मसीह को मानने वाला था। और उसने अपने मन में क्या किया, ये ठान लिया कि मैं वो खाना नहीं खाऊँगा जिससे मैं अशुद्ध हो जाऊँ। तो उस खाने में कुछ फर्क था, यानी परमेश्वर के वचन के अनुसार। और Daniel को परमेश्वर के वचन में जो लिखा है मालूम था कि कुछ भोजन जो उस देश का है खाना नहीं चाहिए, और उससे मालूम था कि ये जो राजा के किचन में से, जो राज के, राजा के महल से जो खाना आ रहा है ये मैं नहीं खा सकता। इन, इन, इन चीज़ों के लिए परमेश्वर ने मना किया है। और ये पीने वाला दाख मधु जो है, वाइन जो है, इसके लिए परमेश्वर ने मना किया है, तो मैं नहीं खाऊँगा। बहुत मुश्किल बात है, ध्यान रखिए। मैंने आपको शुरू में बताया कि ये अपने देश में नहीं है, अपने घर में नहीं है, जहाँ पर वो अपनी इच्छा से सब कुछ कर सकता है, जहाँ पर वो परमेश्वर के वचन के अनुसार आसानी से चल सकता है, क्योंकि उस देश में रहने वाले लगभग सभी लोग एक ही परमेश्वर को मानते हैं। उस देश में रह के, ध्यान से सुनिए, उस देश में रहकर बाइबल के अनुसार चलना आसान है। क्यों आसान है? क्योंकि वहाँ पे कोई भी आपका विरोध करने वाला नहीं है, ना तो सरकार विरोध करेगी, ना आपके पड़ोसी विरोध करेगा, ना आपके रिश्तेदार विरोध करेगा। क्यों? वो भी आपके साथ साथ उसी परमेश्वर को मानने वाले, उसी वचन को मानने वाले हैं। लेकिन अब वो विदेश में है, कैसे? वीजा मिलके नहीं, कैदी बन के गया है, अपनी मर्जी से नहीं, जबरदस्ती उठा के लेके आए और वहाँ पर उसको ट्रेनिंग में डाल दिया गया जबरदस्ती। उस जगह पर उसको राजा ने कहा, राजा ने उसको नहीं कहा, उसका जो, जो ट्रेनर है उसको बोला कि ये राजमहल से खाना दे देना। और उसने अपने मन में ठान लिया कि मैं नहीं खाऊँगा। ये काम आसान था? विचार कीजिए, विचार कीजिए, ये काम आसान था?
नहीं।
बहुत मुश्किल था। क्यों? मना करते ही गर्दन अलग हो सकता है, राजा को कोई फर्क नहीं पड़ता, एक और लड़के को, एक और व्यक्ति को वहाँ पे रखेंगे उसकी जगह पे।
सबसे पहले इस व्यक्ति ने क्या किया हम पढ़ते हैं। इसने अपने मन में ठान लिया। मैं आपको हमेशा याद दिलाता रहता हूं ना कि परमेश्वर के प्रति जो भक्ति है, जो आदर है, वो मन में है। बाहरी रूप से यहाँ पर खड़े होकर हाथ उठाना बहुत आसान है, है ना? किसी भी जगह पे उठा के यीशु मसीह की जय हो ये बोलना, या प्रभु की तारीफ हो, जय मसीह की, ये सब बोलना आसान है। लेकिन परमेश्वर हाथों को नहीं देखता, फिर कहाँ देखता है? दुख की बात है ना, परमेश्वर मन में देखता है। वहां से क्या आ रहा है? यहां से मैं हाथ उठा के चिल्ला सकता हूं, कूद सकता हूं, स्टेज के ऊपर नाच सकता हूं, गाने, है ना? और लोग सोचेंगे बहुत अच्छी वर्शिप हो रही है, परमेश्वर का बहुत आदर करने वाला इंसान है। जरूरी नहीं है, परमेश्वर मन को देखता है। इसने अपने मन में ठान लिया कि वो राजा का भोजन खाकर अपने आप को अशुद्ध नहीं करेगा, इसलिए उसने वहां का जो ट्रेनर का जो प्रधान है, जो हाकिम है, उनसे, उनसे विनती की। तब उस हाकिम ने बोला बात तो ठीक है, लेकिन देखिए आप एक बात पर ध्यान देना, इस पर पढ़ना, नवा पद को पढ़ना। जब उसने मन में ठान लिया, उसकी ओर से परमेश्वर ने एक, एक काम किया। लिखा है परमेश्वर ने खोजों के प्रधान के मन में Daniel के प्रति कृपा और दया भर दी। ये कब हुआ? जब उस व्यक्ति ने अपने मन में ठान लिया। तो हमारी प्रार्थनाओं में हमें ध्यान रखना है। हमारी प्रार्थना क्या होती है? परमेश्वर हमें बचा ले, यही होता है ना। क्या हम डिसाइड कर, कर लेते हैं पहले कि वो एक गीत है ना, चाहे सिर फूटे या माथा फूटे, है ना। हम क्या डिसाइड कर लेते हैं, फैसला कर लेते हैं कि चाहे कुछ भी हो जाए हम वो ही करेंगे जो पवित्र शास्त्र में है, जो परमेश्वर कहता है। हम पहले ये डिसाइड करते हैं तो हमारी प्रार्थना में असर होगा। लेकिन हमारे आ-, आमतौर पर हमारी प्रेयर ऐसा होती है, अगर ऐसा होती है तो वो असरदार प्रार्थना है और उसका रिजल्ट, फल, अ, उसका परिणाम जो है अच्छा आएगा। इसलिए हमें प्रार्थना करते हुए, यानी परमेश्वर से कुछ मांगते हुए हमें ध्यान रखना है कि क्या हम तैयार हैं परमेश्वर के वचन को पूरा करने के लिए। अब एक बात बताता हूं, मैंने शुरुआत में बोला ना कि हम यूथ मीटिंग में यूथ के लिए स्पेशल मीटिंग करते थे, या ना, करते थे ना, आज आप अभी लॉकडाउन के बाद हमने किया नहीं। ये जो Daniel है, मैंने बोला कि एक व्यक्ति है, अब मैं आपको बताता हूं, एक टीनेजर था। टीनेजर आप समझते हैं ना, ये 14 या 15 साल का लड़का था और इससे साथ के जो लोग हैं वो भी उसी उम्र के थे। तो ये 30-35 साल का आदमी नहीं था।
तो आज की टीचिंग यूथ के लिए, टीनेजर्स के लिए। ये सिर्फ चौदह या पंद्रह, थोड़ा सा और कंसेशन देते हैं, सोलह साल का होगा तभी ये टीनेजर था। इसका मतलब वो ट्रेनिंग से जब बाहर निकला तभी टीनेजर ही था, उन्नीस साल का होंगे मैक्सिमम। इसने अपने मन में ठान लिया। विचार कीजिए, एक चौदह या पंद्रह साल का लड़का, दिल्ली की या हिंदुस्तान की भाषा में बोले तो दसवीं या ग्यारहवीं में पढ़ने वाला लड़का रहा होगा जब वो, जब उसके देश पर आक्रमण हुआ। तो जो लोग इलेवेंथ में हैं, टेंथ में हैं, आप जरा सोचिए इस बारे में। और जो बारहवीं में आ चुके हैं, आप ही सोचिए, आपकी उम्र का एक लड़का, इसने अपने मन में ठान लिया। उस शब्द को, उस शब्द पर ध्यान दीजिए। एक पैंतीस चालीस साल का व्यक्ति नहीं था, ना साठ साल का बूढ़ा था जिसको बहुत एक्सपीरियंस हो लाइफ का। ये एक लड़का था, इसने अपने मन में ठान लिया। इसका मतलब जब वो अपने देश में रहा जहां पे सब कुछ ठीक था, कम से कम इस देश से तो बेटर था, जिस देश में वो गुलाम बन के आया है वहां से तो ज्यादा अच्छा था। वहां पे अपने घर के आसपास अपने जानकार पड़ोसी थे, रिश्तेदार थे, और वहां का राजा भी परमेश्वर को मानने वाला था, वाला था और परमेश्वर का वचन उनके बीच में था। वहां पर जब वो रहता था, परमेश्वर के वचन का वो प्रैक्टिस करता था। जो शिक्षा उसको मिलती थी, और उसको शिक्षा कहां से मिली होगी? उसके माता-पिता ने उसको सिखाया होगा। आप बोलेंगे चर्च से मिली होगी, चर्च से भी मिली होगी, लेकिन चर्च में आप कितनी देर के लिए जाते हैं? आराधना सभा में कितनी देर के लिए हम जाते हैं? हफ्ते में एक बार, मुश्किल से दो तीन घंटे के लिए हम वहां होते हैं, उसमें भी मुश्किल से तीस या चालीस मिनट तक कुछ बातें बताई जाती है। उसके बाद हम फिर हफ्ते भर दुनिया में होते हैं, अपने काम की जगह, अपने बिजनेस की जगह, या फिर अपने स्कूल कॉलेज जहां पर भी हम जाते हैं। लेकिन रोज हम अपने घर में होते हैं। और पिछले संडे पास्टर पूजा ने आपको याद दिलाया था, पवित्र शास्त्र में शुरुआत में परमेश्वर ने अपने लोगों को ये आदेश दिया था कि पवित्र शास्त्र की बातें, परमेश्वर की आज्ञाएं जो है लिख, लिख के रखना। एक जगह पे लिखा है, दूसरी जगह पे लिखा है कि तुम जब अपने बच्चों के साथ लेटते समय यानी रात को सोने के लिए जाते हो, तभी वो मूवी की स्टोरी मत एक दूसरे से चर्चा करना जो उस रात को देखी थी। परमेश्वर ने कहा मेरे वचन की चर्चा करना उठते समय।
मेरे वचन की चर्चा करना, बैठते समय, खाने के लिए जब बैठते हो तब भी, यानी परमेश्वर का वचन हम भूल ना जाए। ध्यान रखना, उनके पास ऐसे बाइबल्स की कॉपीज नहीं थी, ना स्मार्टफोन्स थे, उनके घर पे भी बाइबल नहीं होती थी। उनके आराधनालय में एक पवित्र शास्त्र होता था, इसलिए उनके लिए जब मर्जी उठ के पढ़ना संभव नहीं था। इसलिए जो कुछ उन्होंने सुना था आराधनालय में जाते समय, वो उनको याद रखना होता था और फिर अपने बच्चों को बताना होता था। बार-बार बताने से, बार-बार सुनने से हमें याद रहता है। इसका मतलब इस लड़के के पिता, माता-पिता ने और बाकी जो ब-, लड़के थे उनके माता-पिताओं ने भी उनको सिखाया था, उनको समझाया था। कैसे सिखाया होगा? जैसे हमने अभी बताया, उठते समय, बैठते समय, लेटते समय। लेकिन वहाँ तक शिक-, शिक्षा जो है वहाँ तक सीमित नहीं है। पवित्र शास्त्र में ये इब्रानी भाषा में, यानी जिस भाषा में ये, ये, ये बुक, ये किताब जिसमें से मैं पढ़ रहा हूँ लिखी गई है, उनकी भाषा में उन लोगों के बीच में जब वो कहते हैं ना कि शिक्षा दी गई, तो इसका मतलब ऐसा नहीं है जैसे मैं अभी खड़े होकर सिखा रहा हूँ। उनके बीच में या बाइबल की भाषा में शिक्षा देने का मतलब है एक तो मुँह से बताना, समझाना और फिर करके दिखाना। तो माता-पिता ने मुँह से बताया, समझाया और फिर वो खुद भी करते रहे। अब यूथ खुश है, क्यों? क्योंकि अब बात आ गई माता-पिता पर। हम अगर बिगड़ गए हैं तो आपकी गलती है, आपने नहीं सिखाया, आपने करके नहीं दिखाया। आप मुँह से बोलते रहे लेकिन आपने करके नहीं दिखाया। ठीक है, तो बड़ों आपको कह रहा हूँ कि आप करके दिखाएँगे बच्चों को। ये कहना काफी नहीं है कि प्रार्थना करनी चाहिए, उनको करके दिखाओ ताकि वो देखे कि कैसे प्रार्थना होती है, और प्रार्थना आपकी सही हो ताकि वो सही प्रार्थना सीखे। बाइबल पढ़ने के लिए बोलना काफी नहीं है, बच्चों को दिखना चाहिए कि हाँ मेरे माता-पिता खुद बाइबल पढ़ते हैं। और यूथ अगर नहीं, ऐसा नहीं होता तो आप मुझे बता सकते हैं। परमेश्वर की बातों को मानना कठिन नहीं है। मैं जानता हूँ अक्सर हम कहते हैं कि ये बातें मुश्किल है, मैंने खुद भी बोला है कई बार कि परमेश्वर की बातों के अनुसार चलना मुश्किल है। लेकिन आज, अ, जब मैं, अ, आराधना के समय में अचानक मुझे एक बात याद आई जो पवित्र शास्त्र में है।
यूहन्ना का स-, यूहन्ना की पत्री जो है, यूहन्ना की पत्री पहली पत्री का पांचवा अध्याय में लिखा है कि यदि हम उसको प्यार करते हैं तो उसकी आज्ञाओं को मानते हैं, और उसकी आज्ञाएँ जो है बहुत ही कठिन है। आप लोगों को बाइबल खुल गई, लिखा है क्या? ऐसा लिखा है, पक्का है ना, कठिन नहीं है। लेकिन हम अक्सर बोलते हैं ना, हम मतलब मैं भी, मैं आपके लिए नहीं कह रहा हूं, मैंने खुद कई बार सिखाते हुए बोला है कि हाँ ये बातें आसान नहीं है, मुश्किल है, लेकिन परमेश्वर कहता है कि मेरी आज्ञाएँ कठिन नहीं है। तो आज तक मैं भी एक झूठ पर विश्वास करता था कि परमेश्वर की बातें मुश्किल है, तो परमेश्वर की आज्ञाएँ कठिन है। तो ये Daniel पंद्रह सोलह या चौदह पंद्रह साल का लड़का ये कैसे मान रहा है उस बात को? एक दूसरे देश में जाके जहाँ पर उसको कोई आजादी नहीं है, मुँह खोल दिया तो गर्दन अलग हो सकता है। और इसने उस हाकिम से बात की, उसने कहा बात यह है कि परमेश्वर ने पहले ही, और क्योंकि वो करना चाहता था, परमेश्वर की आज्ञाओं को मानना चाहता था, परमेश्वर ने उस हाकिम के मन में इसके प्रति क्या डाला, दया और कृपा भर दी। और उसने कहा कि बात ठीक है, लेकिन अगर कुछ दिनों के बाद जब राजा तुम लोगों को देखने के लिए आएँगे और तुम और तुम्हारे साथी जो है कमजोर दिखाई दिए तो मेरा गर्दन अलग हो जाएगा। तो उसने कहा कि ऐसा है, उसको बुद्धि मिली। देखिए एक एक बात कैसे होती है। परमेश्वर पहले उसने मन में ठान लिया कि परमेश्वर मैं तेरी इच्छा के अनुसार चलूँगा, तो मेरी, मुझे मेरी सहायता, इसने प्रार्थना, इसमें लिखा नहीं है लेकिन उसने परमेश्वर से प्रार्थना की होगी कि परमेश्वर मेरी सहायता करना। उसने ये नहीं कहा कि मुझे बचा ले, परमेश्वर मुझे मेरी सहायता करना कि मैं तेरी आज्ञा का पालन करूँ। तब परमेश्वर ने उस म-, उस व्यक्ति के मन में इसके प्रति फेवर डाला, कृपा डाली। और उसके बाद जब इसने बात करी, उसने, उस हाकिम ने उसकी बात को सुनी और सुनने के बाद उसने कहा कि लेकिन राजा नाराज हो सकता है, मतलब वहाँ पे नाराज होने का मतलब है कि गर्दन अलग होना, ठीक है, वहाँ पे कोई अपील वगैरह नहीं होती, डेमोक्रेसी नहीं है वहाँ पे कि आप सुप्रीम कोर्ट में जाए। तो उसने कहा ऐसा है, आप दस दिन के लिए, सिर्फ दस दिन के लिए, बस दस दिन के लिए आप हमें वेजिटेरियन खाना दे देना, दाल और सब्जी और पानी दे देना पीने के लिए, और दस दिन के बाद आप देखना, अगर उसके बाद आप देख लेना, अगर आपको ठीक लगता तो आप कंटिन्यू कर लेना, नहीं तो, तो उसने कहा ठीक है, ये बात ठीक है, दस दिन तो निकाल देंगे हम। और दस दिन के बाद लिखा है कि आप पढ़ सकते हैं आगे, दस दिन के बाद देखा है कि जब उस हाकिम ने देखा कि Daniel और उसके साथ के जो लड़के हैं बाकी लड़कों से ज्यादा अच्छे दिख रहे हैं, लिखा है चिकने दिख रहे हैं, उनके चेहरे चमक रहे थे, यानी जैसे आप क्या कहते हैं देसी घी और, अ, मीट वगैरह खा के, मछली वगैरह खा के जब चिकना हो जाता है ना चेहरा, चेहरा ऐसे हो रहे थे। तो उसने कहा कि ये तो और भी अच्छी बात है, तो उसने कहा, उसने परमानेंटली हटा दिया। ऐसा करता है परमेश्वर हमारे लिए, लेकिन सबसे पहले हमें फैसला करना है कि हम परमेश्वर की बातों को मानेंगे।
और परमेश्वर क्या कहता है? परमेश्वर स्वयं क्या कहता है? मेरी आज्ञाएँ कठिन नहीं है। हम क्या सीखते हैं? मेरी, मेरे द्वारा भी आपने सुना है, इसलिए आज मैं आपके सामने अंगीकार कर रहा हूँ। हमने क्या गलत सीखा है कि परमेश्वर की बातें थोड़ा सा मुश्किल है। नहीं, परमेश्वर ने कहा कि कठिन नहीं है, बात खत्म। इसलिए आपके नोट्स में जब भी आप देखेंगे ना, जहां पे पास्टर James ने बोला है कि मुश्किल है, वहां पे काट के लिख देना कठिन नहीं है, ठीक है। और अपने मन में भी लिख लेना, आज से हम कोई बगाना नहीं बना सकते, कोई एक्सक्यूज नहीं देंगे कि हाँ मुश्किल है। नहीं, मुश्किल नहीं है। हम एक झूठ के सहारे में जी रहे थे अभी तक, मैं बता रहा हूं आपको। और नए लोग, आप, आपने कभी सुना नहीं है, इसलिए आपको करेक्शन लगाने की जरूरत नहीं। पुराने लोगों को, हम एक झूठ के सहारे में जी रहे थे कि परमेश्वर की बातों के अनुसार चलना मुश्किल है। मुश्किल नहीं है। पहले यहाँ पर मन में, मन में ठानने की जरूरत है, मन में फैसला करने की जरूरत है कि मुझे परमेश्वर की विधि के अनुसार ही चलना है, चाहे गर्दन अलग हो जाए। नहीं, वो अलग होने की नौबत नहीं आएगी। तब परमेश्वर हमारा साथ देगा। जरूरी नहीं है कि हर बार आपको ऐसा आपके साथ हो जाए, अलग परिणाम भी आ सकता है। जैसे अभी रीना ने बोला ना कि हो सकता है कि आपका नाम लिस्ट में ना, ना हो, आपने सबसे ज्यादा मेहनत की, और कभी-कभी हो सक-, हो सकता है कि आपको बहुत आदर और, और, अ, अ, सम्मान मिलता है, लेकिन कभी-कभी आपका, आपका नाम ही नहीं होगा। पवित्र शास्त्र में बहुत साफ रीति से लिखा है कि कुरिन्थियों की पत्री का नौवां अध्याय में आप, आप ढूंढ सकते हैं, उसमें लिखा है कि खेल कूद में सभी भाग लेते हैं, है ना। हम जब स्कूल में थे, कॉलेज में थे, हम भी दौड़ते थे, है ना। टीचर सबको लगाते थे, हम, लेकिन सबको इनाम नहीं मिलता था। इनाम किसको मिलता है? फर्स्ट किसको मिलता है? एक ही को मिलता है। इसलिए पवित्र शास्त्र कहता है कि ऐसा दौड़ो कि तुम्हें फर्स्ट मिले। अब ये कैसे होगा? तो तिमोथ-, दूसरी जगह पे लिखा है, तीमुथियुस की पत्र, दूसरी तीमुथियुस का दूसरा अध्याय में लिखा है, आप चाहे तो खोल के देख सकते हैं। ओके, आपके फायदे के लिए फर्स्ट कोरिंथियंस चैप्टर 9, पहले जो मैंने बोला है मैं आपको वर्स बता देता हूं, जो कि, अ, एक मिनट मुझे खुद भी देखना होगा कौन सा वर्स में है। ओके, 24 से लेके आप पढ़ सकते हैं फर्स्ट कोरिंथियंस चैप्टर 9 वर्स 24 से, कुरिन्थियों की पहली पत्री का नौवां अध्याय का 24वां पद में से आप पढ़ सकते हैं। अ, वहां पे लिखा है कि दौड़ में तो सब दौड़ते हैं, स-, लेकिन इनाम एक ही ले जाता है। फिर उसमें लिखा है कि लेकिन दुनिया के इस दौड़ में जो इनाम मिलता है वो मुरझा जाता है, वो थोड़े समय के लिए होता है, उसके बाद उसका चमक दमक सब कुछ खत्म हो जाता है, उसके वैल्यू खत्म हो जाता है। लेकिन परमेश्वर के लिए जब हम जीते ना, उसके प्रति जो इनाम मिलता है वो हमेशा के लिए है, उसकी शाइन जो है कभी खत्म नहीं होता। और उसके बाद कुर-, अ, तीमुथियुस की पत्री में हम चलते हैं। अगर आप बाइबल खोल के देखने में इंटरेस्टेड है तो आप खोल के देख सकते हैं। दूसरा अध्याय में लिखा है दूसरा अध्याय का पांचवा पद में लिखा है, और ये आप अच्छी तरह से जानते हैं, लिखा है फिर अखाड़े में लड़ने वाला यदि विधि के अनुसार ना लड़े तो मुकुट नहीं पाता। तो दौड़ में आपको विधि के अनुसार दौड़ना होगा, तब जाके आपको इनाम मिलेगा। ये मसीह जीवन ऐसा है, यीशु मसीह के पीछे चलना ऐसा ही है। परमेश्वर के वचन के अनुसार हम चलते रहेंगे तो हो सकता है कि दुनिया के लोगों की ओर से हमें मान्यता ना मिले, हमें सम्मान और आदर ना मिले, हमें इनाम ना मिले, लेकिन परमेश्वर की ओर से हमें मुकुट मिलेगा, इनाम मिलेगा। जैसे अभी हमने गीत में गाया ना, रैप्चर में, उस जिस, जिस दिन प्रभु यीशु मसीह बादलों में दिखाई देगा, उस दिन हम यहाँ से चले जाएँगे और वहाँ उसके बाद हमें पता चलेगा कि हमारे लिए क्या-क्या रखा है परमेश्वर ने। इसलिए शुरू कहाँ से होता है? मन में, कि हम मन में ठान लेंगे कि परमेश्वर की विधि के अनुसार चलना है। और ये कैसे होगा? बड़े जो है अपने बच्चों को सिखाएँगे। कैसे सिखाएँगे? पवित्र शास्त्र से समझा के और खुद करके, यानी बड़ों को करते रहना चाहिए ताकि बच्चे सीख सके, ताकि जब वो बड़े हो जाए वो अपने बच्चों को सिखाएँगे। तो Daniel नबी के पुस्तक में से फिलहाल हमने क्या देखा कि वो एक टीनेजर था, लेकिन उस उम्र में भी उसने परमेश्वर के वचन को मानने से इनकार नहीं किया, या अपनी सहूलियत को देखते हुए या अपने फायदे को देखते हुए उसने परमेश्वर के वचन को पीछे नहीं किया। उसने कहा कि नहीं, चाहे कुछ भी हो जाए मैं, और उसने सबको कहता नहीं फिरा कि मैं ऐसा करूँगा। उसने पहले मन में ठान लिया। जब उसने मन में ठान लिया, परमेश्वर ने उसके लिए रास्ता खोला। तो, तो हमें क्या करना चाहिए? परमेश्वर की जो जो बातें हमें मालूम है उससे, उसके अनुसार चलने के लिए या परमेश्वर की बातों को पूरा करने के लिए जो हमारे जीवन में लागू है, हमें पहले मन में ठान लेना चाहिए। और जब हम मन में ठान लेते हैं, परमेश्वर रास्ता खोलता है। कितनी जल्दी खोलता है हमें नहीं मालूम। कई बार परमेश्वर तुरंत खोल देता है और कई बार थोड़ा सा समय लगता है, लेकिन हमारे पास समय नहीं होता। हम चाहते हैं कि जल्दी हो, अभी हो, इंस्टेंट ट्रांसफर हो सब कुछ ना। लेकिन कई बार परमेश्वर समय लेता है, और क्यों लेता है वो परमेश्वर को ही पता होता है। हमें धीरज, इसलिए एक, एक और वर्स आपको देता हूं, इब्रानियों की पत्री का बारहवां अध्याय, और ये भी एक सच्चाई है जिसके, जिसको समझने से एक और झूठ में से हम बाहर निकलेंगे। इसमें लिखा है कि हमारे जीवन में अभी जितने भी बात, जितने भी वर्सेस हमने पढ़े हैं, जितने भी बातें हमने देखी है, उसमें, अ, एक दौड़ के बारे में लिखा है, एक कंपटीशन के बारे में लिखा है कि हमें दौड़ना है और उस दौड़ में जीतना है, और जीतने के लिए हमें विधि के अनुसार दौड़ना है। इसमें लिखा है कि इसलिए हर चीज जो हमें रोकती है हम हटा सकते हैं।
अब हमारे पास एक्सक्यूज नहीं है। बारहवें अध्याय को देखिए, ध्यान से पढ़िए, उसमें लिखा है कि इसलिए हर रोकने वाले वस्तु और उलझाने वाले पाप को हटाकर हम उस दौड़ को दौड़े जो हमारे लिए रखी है। इसका मतलब हमारे पास कोई एक्सक्यूज नहीं है, हम हटा सकते हैं। मन में ठान लेना चाहिए कि मैं वचन के अनुसार ही चलूंगा। ये एक दौड़ है और इसमें सबको दौड़ना है। और कैसे दौड़ना है? अगर रोकने वाली कोई चीज है उसको सामने से हटाना है। उसके लिए आपको प्रार्थना करनी पड़े तो प्रार्थना करे, लात मारना पड़ा तो लात मारे। कहने का मतलब कुछ चीजों को आपको बोल के हटाना होगा। और जो पाप जो आपको उलझा के रखते हैं उसको भी आप अपने जीवन से हटा दीजिए। और फिर एक शब्द है जो हम पसंद नहीं करते आज के, आज के समय में, आखिर में क्या लिखा है? कैसे दौड़ने के लिए लिखा है? धीरज से दौड़ने के लिए। यानी आपने पाप को हटा दिया, आपने सामने जो चीज थी उसको भी लात मार दिया, हटा दिया। आप सोचते कि आप बिल्कुल नहीं, थोड़ा समय लगेगा रिजल्ट आने में, तो इसलिए धीरज से दौड़ते रहिए, रिजल्ट आएगा। परमेश्वर की ओर से आपको शाबाशी मिलती रहेगी, परमेश्वर की ओर से आपको तसल्ली मिलती रहेगी, पवित्र आत्मा आपको बताता रहेगा कि आप ठीक जा रहे हो। आपको उकसाने के लिए सिर्फ परमेश्वर होगा। हो सकता है कि बाकी विश्वासी भाई बहन भी ना हो और आपको पता चलेगा कि आप ठीक दौड़ रहे हो, और धीरज रखो, आपको इनाम मिलेगा। इस, इस, इस जीवन में जो इनाम मिलना है वो भी मिलेगा, और इस जीवन के बाद जो इनाम है वो तो पक्का है, वो तो मिलेगा ही मिलेगा, और वो कभी मुरझाने वाला नहीं है। अनंत जीवन में आपके साथ रहेगा। इसलिए हमें क्या करना होगा? परमेश्वर के वचन को पढ़ना होगा, समझना होगा, फिर फैसला लेना होगा कि हम उसके अनुसार चलेंगे। जब हम चलेंगे अपने बच्चों को हम सिखा सकेंगे और बच-, हमारे बच्चे भी हमसे सीखेंगे। तो परमेश्वर की आशीष आप सभी लोगों के साथ रहे।